आज हम मैंस में चैप्टर नम्मर 4 की एक्सराइज 4.2 को सॉल्ट करेंगे कल हमने एक्सराइज 4.1 का सेकेंड क्वेशन समझाता आज हम इसमें एक्सराइज 4.2 का क्वेशन नम्मर 1 समझेंगे ठीके तो क्वेशन नम्मर 1 आपका क्या है एड आपको क्या करना है इनको एड करने है तो बचो आपको एक्सराइज 4.2 का क्वेशन नम्मर 1 अपनी बुक में ही सॉल्ट करना है ठीके इस क्वेशन को आपको अपनी नोट बुक पे सॉल्ट नहीं करना है आपको इसे किस में करना है, बुक में, तो एक question मैं आपको सिखा देती हूँ, easy है, add करना है, तो बागी के आप खुद करियेगा, तो देखिए आपका first question क्या है, सबसे पहले मैं आपको जबी भी कोई भी question करवाती हूँ, तब आपको क्या बताती हूँ, कि आपको क्या करना चाहिए, पहले हमें नंबर को पढ़ना चाहिए, तो देखिए, यह नंबर क्या लिखा है आपका, पढ़िए इसको, पढ़िए, कैसे पढ़ेंगे, one, ten, hundred, thousand, ten, thousand, lakh, तो क्या हो गया नंबर, one, lakh, 36,280, ठीक, ऐसे ही इसका second question देखिए, second हमारा नंबर देखिए क्या है, one, lakh, 94,364, तो हमें इन्हें क्या करना है, एड करना है, एड, एडिशन में हम क्या देखते हैं, एडिशन में हमें पीछे से एड करना होता है, तो करिए, zero में four, eight करिए, zero की कोई value होती नहीं है, तो zero में हम four, eight करेंगे, तो क्या होगा, answer क्या आए एड करना है, eight में six add करना है, तो eight में six add करिए, बताईए, answer कितना हैगा, eight में six add करिए, eight के बाद six तक counting कर दी जल्दी से बताईए, बोलिए, fourteen, तो fourteen का आप लोग क्या लिखोगे, यहाँ पर four, और one हमारी carry हो जाएगी, ठीक, अब आपका ये number क्या है, two, three, three बड़ा है, three में पहले two add कर दीजे, कितना हैगा, answer five, अब हमारे पास one carry थी, five में हम one carry add करेंगे, कितना हैगा, answer six, लिख दीजे, next number है हमारा six और four, तो six में four add करें, कितना हैगा, answer ten, ten का हम क्या लिखेंगे, यहाँ पर zero, और one carry, carry का अप लोग ध्यान रखेंगा, ठीक, अब next number है आपका, three और nine, तो nine बड़ा है, तो हम nine के बाद three count कर लेंगे, जल्दी से, करें, कितना हैगा, answer आपका, twelve, अब हमारे पास one carry थी, तो twelve में one add करें, कितना हैगा, थरिंग, थर्टींं का हम क्या लिखेंगे, आपर, three और one carry, आप हमारे पास यहाँ पर क्या है, one और one, तो one में one add करेंगे, तो क्या होगा, 2 और हमारे पास 1 कह रही थी तो 2 में 1 3 तो आपका अंसर क्या आ गया 3,30,644 समझ आ गया आपको ये question number 1 आप इसके सारे parts अपनी book में solve कर लेंगे चलिए तो आगे बढ़ते हैं बचो ये है आपका question number 2 देखे जैसे मैंने आपको exercise 4.1 question number 2 कराया था सेम ये वैसा ही है आपको इसे column में arrange करना है और फिर उसको add करना है तो मैं इसको दो बार नहीं बताऊंगी मैंने आपको इसे पहली वाली वीडियो में ये वाला question से बताया है तो देखे क्या करेंगे आप लोग इसको column में arrange करेंगे ऐसे लिखेंगे जैसे आपका question number 1 था इसको ऐसे लिखेंगे इन numbers को column में arrange करेंगे इसको ऐसे लिखेंगे और फिर add कर देंगे आपको question number 2 अपनी notebook पर ही solve करना है ओके तो मैंने क्या बोला आपको question number 2 मैं करा चुकी हूँ आपको बस क्या करना है column में arrange करकर इनको add करना है तो कर लेंगे आप लोग आसानी से ठीक question number 1 आपको अपनी book में करना था question number 2 आपको अपनी notebook में करना है ओके आगे बढ़े और इसका last question परते हैं बचों देखिए यह है इसका question number 3 क्या है try to solve this mentally आपको इसे अपनी mind से solve करना है देखिए क्या लिखा है first question 3472 यह number लिखा हुआ है फिर इसके बाद addition का sign है फिर आपका box है आपको अपना answer फिल करना है उसके बाद आपका equal लगा कर answer लिखा हुआ है तो इसका मतलब क्या हुआ हुआ इसका मतलब यह हुआ कि हम इस number में कितना number और add करें कि हमारा इतना answer आ जाए समझ रहे हो ना आप लोग क्या हुआ हुआ इसका मतलब कि हम 3472 में कितना number add करें कि हमारा answer 4685 आ जाए तो इसके लिए हम क्या करेंगे 4685 मैसे 3472 को less कर देंगे तो आपका आंसर आ जाएगा ठीक क्या करोगे आप इस नंबर मैसेज को less कर देना आपका हिहाँ पर आंसर आ जाएगा ठीक है सेकिंड देखें क्या है फिर से वही बॉक्स पना हुआ है फिर प्लस ये नंबर लिखा हुआ है 99,999 उसके बाद एक को लगा कर आंसर लिखा हुआ है वल लेक तो क्या मतलब हुआ कि हम 99,999 में कितना नंबर एट करें कि हमारा वल लेक आ जाए बोलिए 99,999 में हम कितना एट करें कि हमारा वल लेक आ जाए पुलिए तो बहुत इसी है वान हम अगर 99,999 में वन एड करते हैं तो हमारा आंसर कितना चाहेगा वन एक इतनी बास समझ में आ गई आपको चलिए देखिए next चेंज दा ओर्डर एंड एड आपको क्या करना है इसे ओर्डर में लिखना है ठीके और फिर उसको एड करना है यह भी easy है आप लोग आसानी से इसको एड करना होगे चलिए आगे बढ़ते हैं बच्छो देखिए इसके आगे की question क्या है the successor of 85,461 is देखिए successor का मतलब क्या होता है successor का मतलब होता है कि 85,461 के आगे वाला number क्या होगा successor का मतलब होता है कि आपको उस number का आगे वाला number लिखना होता है जस्ट आगे जो उसका number होता है बस वही लिखना होता है जैसे मैं आपसे पुछू कि 3 का successor क्या होगा तो आप लोग बताएए मुझे 3 का successor क्या होगा 4 4 को successor क्या होगा 5, 5 का 6, ऐसे ही आपको 85461 का successor लिखना है, ठीक, तो क्या होगा इसका 85462, ठीक है, लास्ट इस exercise का जो हमारा question है, वो क्या है, अब predecessor का मतलब क्या होता है, predecessor का मतलब होता है कि आपको उस number का just पहले वाला number लिखना है, जैसे 3 का predecessor क्या होगा, 2, 2 का 1, 1 का 0, ऐसे ही आपको 45126 का predecessor लिखना है, क्या होगा इसका अंसर, 45125, आंसर है, 45125, ठीक, तो आपको इतना समझ में आ गया, तो आज हमने क्या किया, आज हमने अपनी exercise 4.2 के 3 questions समझे, तो आपको इसमें क्या करना है, आपको इसमें exercise 4.2 में question number 1 तो अपनी book में solve करना है, question number 2 and 3 ये दोनों question आपको अपनी notebook में solve करना है, ठीके, तो अब हम मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में, जब तक के लिए, good bye. झाल झाल